अब हमारा टॉपिक है Nuclear reactor, एक ऐसा सिस्टम जिसमें न्यूक्लियर रिएक्शंस कंट्रोल तरीके से की जाती हैं, ऐसे सिस्टम को Nuclear reactor बोलते हैं। यानी रिएक्टर का मतलब सीधा सा रिएक्शन से है, ठीक है। ये रिएक्टर मेनली तीन पार्ट्स में डिवाइड है। पहला पार्ट्स, इसमें present nuclear radio active substance जैसे यूरेनियम या प्लूटोनियम हो सकता है। तो सबसे पहला इंपॉर्टेंट पार्ट है यूरेनियम सब्सटेंस, वो सब्सटेंस जिसका न्यूक्लियर फिजन होना है। दूसरा इंपॉर्टेंट पार्ट ये कैडमियम रॉड्स हैं, ठीक है। ये कैडमियम रॉड, कैडमियम रॉड का बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट प्ले है। ये कैडमियम रॉड क्या करती है, ये एक्चुअली न्यूट्रॉन्स को एब्जॉर्ब कर लेती हैं, और जब न्यूट्रॉन्स को एब्जॉर्ब कर लेती हैं तो इनकी प्रेजेंस में न्यूक्लियर फिजन रुक जाता है, न्यूक्लियर फिजन नहीं होता, ठीक है। तीसरा इंपॉर्टेंट पा-, इसका पार्ट है ये, इसके अंदर प्रेजेंस, अ, साधारण जल यानी सिंपल वाटर या हैवी वाटर, जो न्यूक्लियर रिएक्शन को कंट्रोल करने का काम करती है। यानी देखो इसमें मेनली कंट्रोल्ड मेन शब्द है, यानी एनर्जी, ये बहुत डेंजर रिएक्शन है, इसमें, अ, डेंजरस रेज निकलती हैं और बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में एनर्जी निकलती है। तो इसको मेनली हमें कंट्रोल्ड करने में ज़्यादा, अ, इसमें सोचना पड़ता है कि कैसे कंट्रोल करें। तो अब देखते हैं कि यहाँ पर काम कैसे होता है, इसकी वर्किंग क्या है, देखें ज़रा। देखिए अगर हम इन रॉड्स को अपवर्ड डायरेक्शन में मूव करा दें तो यहाँ पर जो प्रेजेंस न्यूट्रॉन्स हैं वो सीधा सा इन यूरेनियम सब्सटेंस से रिएक्ट करेंगे, यानी ये यूरेनियम जो सब्सटेंस है ये न्यूट्रॉन्स को एब्जॉर्ब करके अपने क्रिटिकल मास से अपना मास ज़्यादा कर लेते हैं और <clears throat> इसमें न्यूक्लियर फिजन स्टार्ट हो जाता है। न्यूट्रॉन से रिएक्शन करने के बाद इसमें न्यूक्लियर फिजन होगा और चूँकि न्यूट्रॉन्स एक एटम से रिएक्ट करेंगे और उसके बदले बेरियम और ये क्रिप्टन में डिवाइड होती है न्यूक्लियस और साथ में थ्री न्यूट्रॉन्स बनते हैं। ये न्यूट्रॉन्स तीन नेक्स्ट न्यूट्रॉन एटम्स को से रिएक्ट करते हैं और नेक्स्ट इसमें थ्री टाइम्स एनर्जी इंक्रीज हो जाती है, यानी रिएक्शन तुरंत थ्री टाइम्स इंक्रीज होती है। वो तीन न्यूट्रॉन्स फिर दोबारा अगर थ्री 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 न्यूट्रॉन्स देते हैं, यानी नाइन टाइम्स ये रिएक्शन तेज होगी और इस तरह से इस रिएक्शन को हम चेन रिएक्शन कहते हैं। देखो इस कंडीशन में जो न्यूट्रॉन्स होते हैं उनकी एनर्जी बहुत ज़्यादा होती है। उस एनर्जी को कैसे कंट्रोल करें? उस एनर्जी को कंट्रोल करते हैं ये जो मॉडरेट का काम करते हैं, हैवी वाटर या सिंपल वाटर। ये इलेक्ट्रॉन की एनर्जी को एब्जॉर्ब करते हैं और इलेक्ट्रॉन की एनर्जी को कम करते हैं। यानी इलेक्ट्रॉन को इस रिएक्शन को मॉडरेट करने का, मंदा धीमा करने का काम करता है कौन? ये हैवी वाटर। तो इस प्रोसेस में अब ये इसमें न्यूक्लियर फिजन हो रहा है। अब हमें ये न्यूक्लियर रिएक्शन को रोकना है। रोके कैसे? तो रोकने के लिए ये जो कैडमियम रॉड्स हैं इनको फॉल डाउन कर दें, अगर इनको मूव नीचे की तरफ मूव करा दें तो ये फिर दोबारा कर यूरेनियम सब्सटेंस के पास आ जाती हैं। और ये जो बचा कुचा, इसका मेन काम क्या है कैडमियम का, ये न्यूट्रॉन्स को अपनी तरफ एब्जॉर्ब कर लेती हैं। न्यूट्रॉन्स को जैसे ही अपनी तरफ एब्जॉर्ब करेंगी तो रिएक्शन रुक जाएगी। अगर हम इनको फिर दोबारा अगर अपवर्ड डायरेक्शन मूव करा दें तो ये अपवर्ड डायरेक्शन ले जाएँगे और यहाँ के जो न्यूट्रॉन्स हैं फिर दोबारा अगर यूरेनियम सब्सटेंस से रिएक्ट कर लेंगे और यूरेनियम सब्सटेंस से तब तक रिएक्ट करते रहेंगे जब तक इनका मास क्रिटिकल मास से ज़्यादा हो रहता है। तो इस कंडीशन में ये हो गया न्यूक्लियर फिजन और यहाँ से बहुत सारी एनर्जी यहाँ से हम प्राप्त कर लेते हैं। अब इस रिएक्शन से जो एनर्जी मिली हम उसका क्या करते हैं, ये एनर्जी इस रास्ते से आती है और यहाँ पर जो मौजूद वाटर होता है इस वाटर को गर्म करके बॉईल करके यहाँ से वाटर वाटर वेपर क्रिएट करती है। और वाटर वेपर जब अपने असली प्रेशर पे आ जाती है तो हालाँकि जैसी वाटर वेपर बनती है तो इधर से जाएगी, और वाटर वाटर वेपर जब अच्छी क्वांटिटी में बनेगी तो एक हाई प्रेशर से इधर को आती है, टरबाइन को रोटेट करती है। टरबाइन से कौन कॉन्टैक्ट में रहता है? Electric generator. Electric generator से इलेक्ट्रिक जनरेट होती है, कैसे? इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन के प्रिंसिपल के अकॉर्डिंग। तो यहाँ से इस वाटर वेपर ने टरबाइन को रोटेट किया और इलेक्ट्रिक एनर्जी यहाँ से प्रोड्यूस कर दी। यही NTPC यानी national thermal power corporation plants होते हैं, उनमें ऐसा ही होता है। अब ये वाटर वेपर ने अपना काम कर दिया, टरबाइन को घुमाने का काम था, ये इसका हो गया। अब ये तुरंत इस रास्ते से नीचे की तरफ आएगी। यहाँ पर स्टीम कंडेंसर होता है, स्टीम कूलेंट लगे होते हैं, C O two carbon dioxide, D two O, कुछ इस तरह से कूलेंट लगे होंगे। वो तुरंत इस वाटर वेपर को ठंडा करके कंडेंस करके दोबारा कर वाटर में चेंज कर देती है और ये इस रास्ते से दोबारा कर अपने प्लेस पर चली जाती है। ये वाटर है ना, वाटर वेपर से कन्वर्ट वाटर यहाँ से इस तरह चला जाता है और दोबारा कर फिर दोबारा कर इस एनर्जी से ये वेपर में कन्वर्ट होकर फिर दोबारा कर टरबाइन को घुमाता है। ये साइकिल चलती रहती है हर समय, ठीक है, जब तक यहाँ से एनर्जी आती रहती है, जब तक ये फिजन होता रहता है तब तक एनर्जी आएगी, वाटर को वाटर वेपर में कन्वर्जन होगा, टरबाइन घूमेगा, बिजली बनती रहेगी। जैसे ही हमें टरबाइन को रोकना होगा तो हम क्या करेंगे, अपने इन रॉड्स को अपवर्ड डायरेक्शन मूव करा देंगे और ये फिजन रुक जाएगा, एनर्जी आना बंद, वाटर वेपर भी बनना बंद। जब वाटर वेपर ही नहीं बनेगी तो टरबाइन भी नहीं घूमेगा, टरबाइन नहीं घूमेगा तो यहाँ से इलेक्ट्रिकल एनर्जी भी नहीं बनेगी। तो ये NTPC जैसे पावर प्लांट्स में ऐसा होता है और इस तरह से हम यूरेनियम वगैरह से फ्यूल से हीट एनर्जी से इलेक्ट्रिकल एनर्जी का कन्वर्जन करते हैं। Thank you.